हाँ जी friends, welcome to info about government jobs. आज बात करेंगे ESIC model hospital ministry of labour and employment government of India में निकली हुई पोस्ट्स के बारे में। भारत नगर लुधियाना की ये पोस्टर्स हैं। कितनी पोस्टर्स रहेंगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या है, सारी जानकारी देंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हर एक नौकरी की आपको जानकारी मिले। अगर बेल आइकन प्रेस नहीं किया होगा तो किसी भी नौकरी का जो जानकारी है वो आपके पास नहीं पहुंचेगी। ज़्यादा देर ना लगाते हुए वीडियो स्टार्ट करेंगे। वाक इन इंटरव्यू है उनतीस एक दो हज़ार इक्कीस को सुबह नौ बजे। पोस्टर्स कौन कौन सी रहेंगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सारी बात करेंगे। जो सीनियर रेजिडेंट है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो thirty nine days extendable up to thirty nine days, मतलब कि इनिशियल पीरियड जो रहेगा थर्टी नाइन डेज़ का रहेगा, एक्सटेंडेबल भी है थर्टी नाइन डेज़ और। बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट की, वैकेंसी की, category of disable suitable for job की। जो डिपार्टमेंट है वो ऑब्स एंड गायनी वैकेंसी फाइव है। एन डी एन डी की बात कर लेते हैं, non identify suitable for physical handicapped. Orthopaedics की तीन है, एन डी है। पाइडियाट्रिक्स की तीन है, ओ एल है। ओ एल की बात करेंगे वन लेग अफेक्टेड की। जनरल मेडिसिन की एक है, वन लेग अफेक्टेड की। कैजुअल्टी की तीन है, वन लेग अफेक्टेड की। जनरल सर्जरी की दो है, N D not identified suitable for physical handicapped. आगे बात करेंगे जो क्वालिफिकेशन रहेगी senior resident on contract basis के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए concern specialist from recognise university या registered with medical council of India. Medical council के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए या स्टेट मेडिकल काउंसिल के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। नोट इन्होंने दिया हुआ है जो सीनियर रेजिडेंट कैजुअल्टी के लिए रहेंगे उनके लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा चाहिए। Clinical branches will be considered, मतलब कि उनको पहल दी जाएगी इसमें जिनका डिप्लोमा या डिग्री है क्लिनिकल ब्रांचेस में। एज ऑन इंटरव्यू की बात कर लेते हैं। एज है जो सैंतीस साल के ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, सैंतीस साल। और जो S C, O B C, S T, P W D है उनके लिए एज रिलैक्सेशन रहेगी अकॉर्डिंग टू सेंट्रल गवर्नमेंट।
जो सैलरी रहेगी उन, उसकी बात कर लेते हैं। Pay and allowances as per rules and E S C I headquarter office order from time to time. जो उन्हें पे किया जाएगा, जो अलाउंस मिलेंगे उनको, वो अकॉर्डिंग टू हेडक्वार्टर्स होंगे ई एस आई सी के। कैंडिडेट है जो भी अप्लाई करेगा वो मेडिकल काउंसिल के साथ रजिस्टर्ड होने ही चाहिए। इन्होंने स्पेशली मैंडेटरी के साइन लगा के दिए हुए हैं। अप्लाई कैसे करना है, देखिए अप्लाई करने की बात भी हम आपको बता देते हैं। जो एलिजिबल कैंडिडेट है या डिज़ायर्ड कैंडिडेट है वो जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन अपनी फिल करते हैं वाक इन इंटरव्यू के लिए आएंगे with their along with original certificate, अपने असली सर्टिफिकेट्स को साथ लेकर आएंगे। एक सेट उन्होंने बनाना फ़ोटो कॉपी का, जो उनके डॉक्यूमेंट्स हैं वो फ़ोटो कॉपी का एक सेट बनाएंगे जिसमें एज प्रूफ एज भी रहेगा, क्वालिफिकेशन भी रहेगी, अटैम्प्ट मार्कशीट्स भी रहेगी, डिग्री भी रहेगी और मेडिकल मेडिकल काउंसिल वाला रजिस्ट्रेशन भी रहेगी। S C S T O B C या बी सी है वो अपनी जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसके साथ में कैटेगरी जो उनकी कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी लगाएंगे और दो पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ भी चाहिए। Applicants are advised to report the medical council E C I hospital Bharat Nagar Ludhiana. हाँ जी, याद रख लीजिए E S I C model hospital जो है वो भारत नगर लुधियाना में है, ऑन डेटेड उनतीस एक दो हज़ार इक्कीस को सुबह इन्होंने इंटरव्यू का टाइम दिया हुआ है साढ़े नौ बजे। ठीक है जी, कोई T A D A interview के लिए नहीं दिया जाएगा। अगर जो कर, करंटली एम्प्लॉयमेंट मतलब कि पहले से काम कर रहे हैं वो failing which her candidature to liable to rejection. जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो वेबसाइट से इनकी निकाला जा सकता है। वेबसाइट है E S I C N I C dot in. आगे बात करेंगे हम एप्लीकेशन फॉर्म की भी, आगे दिखाएंगे आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी है कैसे कैसे भरना है। वीडियो में एंड तक बने रहिए। नोट एक बार दोबारा पढ़ लेते हैं। जो वैकेंसीज है उनको इंक्रीज डिक्रीज़ किया जाता था, कोई टी ए डी ए नहीं मिलेगा। कैंडिडेट जो क्वालिफिकेशन फिल करते हैं वही इंटरव्यू के लिए आए। अपॉइंटिंग अथॉरिटी है जो किसी भी समय एडवर्टाइज को कैंसिल कर सकती है, कुछ भी कर सकती है। जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट रहेंगे E S I C M H Ludhiana के, उनको ये हक है कि ये राइट है कि वो पोस्टर्स को कैंसिल भी कर सकते हैं और इंटरव्यू को भी कैंसिल कर सकते हैं।
बाकी ये इन्होंने टू किया हुआ है। अभी परफार्मे की बात कर लेंगे। Application for the post of on contract base thirty nine days और फॉर स्पेशलिस्ट। सबसे पहले आपने क्या लिखना है, अपना नेम। नेम लिखना है कैपिटल लेटर्स में, बड़े लेटर्स में। इन्होंने ब्लॉक लेटर लेटर्स दिया हुआ है, इसलिए आपने बड़ी ए बड़ी सी ऐसे करके डालने हैं। फादर्स नेम, हस्बैंड नेम जो है आपका वो डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ है क्रिश्चियन एरा इन फिगर्स, मतलब कि जो डेट ऑफ बर्थ है आप उन्होंने वर्ड्स में देनी है, नीचे एज एज ऑन, ऊपर फिगर्स में दीजिएगा, नीचे वर्ड्स में दीजिएगा। और जितनी एज आपकी है वो एज एज ऑन आपने लिख देनी है। ठीक है जी, डेट लिखेंगे आप यहाँ पर, अपनी एज मत डाल दीजिएगा। यही पूछा उन्होंने कितनी एज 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 ऑन है। और ये पूछा है कि जो आप डोमिसाइल हो या citizen of India by birth या और बाय डोमिसाइल, ये बता देना आपने। परमानेंट एड्रेस लिखेंगे आप ब्लॉक लेटर्स में, सारा कुछ है जो करेक्ट बड़े करेक्टर्स में लिखना है। Pin code, mailing address, mobile number और ईमेल आईडी। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही दीजिएगा जो आप रेगुलरली यूज़ करते हो। हाँ जी, कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिए। अगर रिजर्वड कैटेगरी है तो जीरो वन फिल करना है, एस सी है तो zero two, O B C है जीरो थ्री, एस टी है तो एस टी है तो फोर। यहाँ आप इसने U R S C O B C S T नहीं फिल करना, जो इनकी कैटेगरी है जैसे zero one zero two zero three four ऐसे भर देना। अगर फोर लिखा हुआ है तो खाली फर्स्ट बॉक्स छोड़ दीजिएगा, पीछे फोर लिख दीजिएगा, जीरो आगे डालनी नहीं है आपने, इन्होंने नहीं लिखी तो आप मत डालिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेंगे। M B B S percentage, university percentage marks, number of attempts, कितनी अटैम्प्ट्स में आपने पास की है। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कौन सी यूनिवर्सिटी या बोर्ड से की है, परसेंटेज कितनी थी, कितनी अटैम्प्ट्स में पास की है। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा ऐसे ही आपने फिल कर देना है। आगे बात कर लेंगे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की। देखिए इन्होंने ये भी एक कॉलम गलत बनाया हुआ है, पहले वाली वीडियो भी हमने डाली थी, जो उस वीडियो में हमने बताया था कि जो ये फर्स्ट कॉलम है ना, जो फर्स्ट रो है, ये गलत बनाई हुई है इन्होंने। अगर आप सीरियल नंबर यहाँ से शुरू कर दीजिएगे, name of full address designation, तो यहाँ फ्रॉम एंड टू आएगा। इसलिए आप सीरियल नंबर से पहला पहली रो सेकंड रो छोड़कर थर्ड रो से आप स्टार्ट कीजिएगा। Experience, name of employer, designation जो हो गया, पीरियड ऑफ एम्प्लॉयमेंट कहाँ से कहाँ तक आपने किया, टोटल एक्सपीरियंस कितने, नीचे टोटल एक्सपीरियंस अगर आपने अलग अलग डिपार्टमेंट्स में काम किया हुआ है तो नीचे आप टोटल कर दीजिएगा।
अब बात आती है लिस्ट ऑफ एनक्लोजर्स की। कौन कौन से सर्टिफिकेट्स आपने लगाए हुए हैं वो साथ में दे दीजिएगा। जैसे एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपने लगाए है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स लगाए है, कास्ट सर्टिफिकेट्स लगाए है या रेजिडेंस सर्टिफिकेट लगाए है, जैसे जैसे आपने लगाए वैसे वैसे सीरियल नंबर वाइज यहाँ पे आप लिख दीजिएगा। ये इन्होंने कहा है कि हमारी जो ऊपर डिक्लेरेशन की है उसमें हमने छुपाया नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है। अगर फिर भी हम कुछ गलत करते हैं तो उसके भागीदार हम रहेंगे। बस ये इन्होंने लिखा हुआ है, नीचे सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट है। उम्मीद करते हैं आपको ये पोस्ट अच्छी लगी होगी और जो हमने समझाया आपको प्रॉपरली समझ आया होगा। अगर कुछ भी नहीं पता लगा चला तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा एक बार। हमारा टेक गुरु नाम का चैनल भी है, ऐसे ही जो आप अपना चैनल विज़िट करेंगे उस चैनल पर नीचे टेक गुरु नाम का चैनल दिखाई देगा। अगर कोई भी टेक्निकल रिगार्डिंग वीडियो है वो हम अपने टेक गुरु नाम के चैनल पर डालते हैं, इसलिए उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स के Telegram Channel का, Facebook page का लिंक दिया हुआ है, उनको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, पेज को लाइक कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा हम जहाँ से भी इंफॉर्मेशन मिल सकती है, ठीक है जी, वो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। और जो पोस्टर्स रहेंगी उनके साथ हम बने रहेंगे। तब तक के लिए be safe, stay connected, you take care, very good care of yourself.